हेलो फ्रेंड्स इस टॉपिक में आज बेहद महत्पुड कानून के बारे में आप जानेंगे साथ यो कि जिसका कवजा वही मालिक ठीक है इस पर कोट ने आदेश भी दिये हैं और चार-पांच कंडिसन्स भी बताई हैं और एक सेक्षन और है 144 जो प्रॉपजन करता है कि कानूनन सभी में सभी के बारे में बताऊंगा एक चीज और जो कई लोगों के जमीन विवाद हैं बचार वो कोट कचरी के चक्कर काट रहे हैं कोई भी समाधान नहीं मिला उनके बारे में भी मैं कुछ बिंदू पर प्रकास जालूँगा सातियों सबसे पहले में यह किते हैं तो वह अच्छे से आप देखते रही हैं उसके डॉकुमेंट्स वेरिफाई नहीं कर रहे हैं या जमीन आवाली यह पैत्रिक थी तो कुछ गड़बणिया की आपने वह क्या की पहले वह जान लीजिए उसके बाद में आपको कानून विद्वत में आपको सारे के स सारे बताऊंगा विद्व सेक्संस के वीडियो बहुत ही इंपोटेंट होने वाला एक चीज में साथी और कहूंगा यदि आप कोई कानूनी सला लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं कोई डॉकुमेंट्स चेक करवाना चाहते करवा सकते कॉंटेक्ट नमर हमारा वीडियो दिया गया है एक्चुली साथियों मैं आपको एक चीज बता दूँ कि कबजा अवैद कबजा संबंदी विवाद होते ही नहीं है अब आप कहोगे ऐसा कैसे मैं इसलिए बता रहा हूं अक्सर जो भी विवाद होते हैं वह या तो आपके जैसे माली जी आपका गाटा संक्य या पांच जमीन है माली जी कोई भी है यह जमीन जो आपका जमीन नंबर है पांच यह जमीन है ठीक है अब जो भी विवाद होते हैं तो या तो यह जो दस नंबर वाला है यह बंदा या तो यह परेशान करेगा कि नहीं हमारी जमीन आतक है इसने कबजा कर लिए या तो य परिशान करेगा या यह जो भी मालीजी गाटा से सटे हैं यह लोग परिशान कर लेंगे आपको ठीक है तो इसके लिए क्या होता है सेक्षन 24-24 लेकिन हकीकत साथियों यह है कि आप कोट कचेरी की चक्कर काटिए SDM पैसे खाके जो है वो न्याय दे देते हैं अगर मालीजी गाटा संक्या दसवाला कोई विदायक है पैसे वाला है इसने SDM को मालीजी लेक पाला को पैसे खिला दिये तो भले यह जमीर में यहां तक कबजा किये SDM यह लोग कुछ भी नहीं कह पाएंगे कुछ भी ठीक है अ पडोस वाला ही तो आपको कबजा परिशन कर रहा है या तो यहसी समस्या है ठीक है और SDM तैसिलदार लेकपाल कानून को महा रिस्वत खोर 99% सात्यों यह इतने महा रिस्वत खोर होते हैं यह revenue के अधिकारी इतने नीच हो चुके हैं कि कि किसी से भी रिस्वत नहीं बताऊंगा और जो कबजा जिसका कबजा वही मालक वह भी कानून बताऊंगा आप धहर रखिए यह वीडियो में पूरा कर लेने जी जो बहुत जरूरी और कोई भी कानून इसला लेना चाहते ले सकते कॉंटेक्ट नमबर वीडियो के डिस्वत दिया गया दूसरा सातियो समद्र विवाद विवाद हैं विवाद जो विवी हैं वो साहते दारक वाले यहां तो मानलीजे दस नमबर वाले ने नकूडिक बना लिए आपके में आप खूब काटते रहो कोट कचरी की चक्कर कुछ नहीं होने वाला हकीकत है यह नियाय प्रडाली एक्जुक्यूटिव मजिस्टेड यह इतने साथियों विरस्ट हो चुके हैं इनकी नीचता की कोई बात न की की जाये तो बहतर है अकीकत है यह 99 परसेंट ठीक है मैं एक्जुक्यूटिव की बात कर रहा हूं यहां पर जुड़ी से ली की नहीं ठीक है साथियों एक चीज और आप मुझे ट्विटर पर भी फॉलो करिए लिंक वीडियो के डिस्वन दी गई साथियों ठीक तो अब आप जब रजिस्टरी कराते तो भाई ध्यान रखिए कि यहां पर 116, 117 की 124 की कारवाईयां हो चुकी है कि नहीं अगर हो चुकी है तो ही जमीन खरीदिये अगर नहीं हो चुकी है तो आप 116, 117, 124 करके आप पहले ही अपनी जबीन सेपरेट कर सकते जिसमें बविस्त में सबसे ज्यादा सैखाते दारक यानि कि जो आपके इससे दारे वह बाद करते हैं या माल लीजिए जो साइड वाली जमीन के हैं जो जमीन से टच है या वो परेसान करते हैं ठीक है उन्हीं के बाद हैं तो उनके लिए 116-117-24 है इन्हें का परवाई करिए ठीक है प्रोसेस न कर लिए तीन वाले ने बारा वाले ने किसी ने कभजा कर लिया है ठीक है तो अगर डारेक्टली कभजा किया है तो तो आप पुलिस से फोर करेंगे यह जबरन कभजा कर रहा है पुलिस उसे हटा देगी निस्चिती ठीक अगर को जबरन कभजा कर रहा है अब पुलिस भी इसलिए नहीं अटा पाती है उसमें कारण है कि अगर माल लीजिए सात्यों यह दसवाला कपजा करेगा यानि कि 24 में सालों मुकदमा लड़ी है ठीक है अब इसमें कानून क्या दिये गाई आप देखिए जिसने कभजा किया उसके फेवर में कानून कितना पुरा दिया गया प्रत्कूल कभजा एक तो यह कानून मैं आपको बता रहा हूं जो यूपी आर्सी सेक्षन 144 में दिया गया है य कि आप साथियो लिगल एडवाइस भी लिए सकते कॉंटेक्ट नमर वीडियो के डिस्वन दिया गया है और वीडियो चला गया है लाइक करें शेयर करें और ट्विटर पर फॉलो करें क्योंकि यह ब्रस्ट अधिकारी जिनके इनके खिलाब मैं अवस्य बोलूँगा साथि इस जमीन पर मेरे अधिकार है और इसकी गोशड़ा कर सकता हूं इसमें पार्टी बनाई जाएंगे राजसरकार ग्राम सवा दोनों को नोटिस जाएगा केस चलेगा अगर यह केस जीत गए मैं तो खाता खतौनी में दारा 144 में हमारा नाम डज कर दिया जाएगा यानि कि म मालक बन गया ठीक है ना यह चीज हो गई भाई मैं चाहता हूं कि हमारे भारत में ऐसा कानून होना चाहिए कि यदि यह जमीन है आपकी यदि यह वाला जमीन सैखाते यह वाला भी अगर इतना आ गया तो इसने कोई भी विल्डिंग कर बनवाली और ट्रवा दी जानी चाह इस पर मेरा कब जाए ठीक है प्रत्कूल कब जाए 12 सालों से तो मैं जमीन का मालक बन जाओंगा मुझे मालक आना भाई यह क्या है यह लोगों के साथ बहुत बड़ा अन्या है केवल अपराद जो माली जी मार पीट या गोली मारना यह अपराद थोटी नहीं यह भी बहु टो मिल जाएगा लेकिन कुछ आप नियम सर्तों का पालान करिए वह आप जान लीजिए पहला यह जो भी बात मालीजिए यह एक्स जमीन आपकी है मैं हूँ ए मैंने कब्जा कर लिए आप बी आपकी जमीने तो मैं बने गया बाद ही आपकी जमीन पर मालक आना पना चाहता तो वादी को दलील देनी होगी यानि कि मुझे दलील देनी होगी आपकी जमीन पर सावित करना होगा कि वास्तविक कवजे का मालक यानि की प्रत्कूल कवजा का दावा कर रहा है पहले मुझे यह सावित करूं कि भाई मैं प्रत्कूल कवजे के आदार पर दावा कर रहा हू से जो है कवजा है और इस तत्थिका जो है मालिक को पता आना यानि कि में कोट में ये भी साबित करूं किस एक्स प्रॉपरिटी में मेरा 12 साल से निरंदर कवजा है और आपकी जानकारी में आपने कोई एक्सल नहीं लिया ये भी प्रूफ करना होगा तीसरा है सातियों कि वादी को यह भी निविदन करना होगा और इस्थापित करना होगा कि वह कवजे में कव से आया मुझे यह भी इस्थापित करना होगा कि मैं 1999 से कवजा आगर में बता रहा हूं तो सातियों यहां पे डॉकुमेंट्स वगेरा कुछ एविडेंस देने करना होगा कि उसका कभजा खुला तथा निरबाद दे यानि कि मुझे यह भी इस्तावित करना पड़ेगा कि मौद इस पर कोई भी विवाद नहीं हुगा है कोई के मामला प्रेंडिक में नहीं कोई केस नहीं चलना हमारा कवजा खुला अबम नर्बाद दे अगर इतनी चीज़ें मैंने कोट में दलील में सावित कर ली तो इस जमीर का मालक हो जाओंगा मैं और आप जाइए कोट के जरी के चक्कर काटते रहिए आप पीड़ित बने कितना ग देशनों गया अगर आप कोई बार परपर्टी करीते रहें को डॉकुमेंट चेक करवाना चाहते कि property सही है कि नहीं नेल लाइक है कि नहीं है तो आप करवा सकते कॉंटेक्ट नमर वीडियो के डिया गया साती हो बात वाकिया मुझे ट्विटर पर भी आपस फॉलो करें अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो धन्यवास आती हो